कि वेल्कम टू मार्वल फिचर फइट इन इंडिया तो चलिए शुरू करते हैं तो फट फट कमेंट्स पढ़के आंसर देतों तो सबसे पढ़े तो यहां पर बाच चल रही थी बाच नहीं कि मेंगा वेली में दील ती किट लिया तो उसी कर रहा हूं बुझा कर उसका स्हीं करूंब कर कंद रखा है मेरे पास साथ सो टोकस नहीं ते मैरे पास लगबगा 650 के आजब सास हो बनारी होते कुछ दिन मैंने मिस कर दिया था तो उस वज़े से मेरे पास वह नहीं थे तो यहां पर दूसरी चीज मैं तिक टिकेट ले लिया मैंने 6 star तो वह समाल के रखा है मैंने वह सही character पर यूज करके मैं जो भी उसका इच्छा benefit का उसके लिए मैं यूज करूँआ और वो मेरे पास समाल के रखा हुआ है next यहां पर रगविर सिंग पावर कहां पर उन्हें अजिब से comment क्या हुआ है जो कि मेरे दिमाग में नहीं बैट रहा है और नहीं मुझे समझ में रहा है यह चल करा है कि संध्या चक्रवर्थी आ कर भी दूंगा तो कोई खास फाइदा नहीं होगा एक तो उसका जो स्किल्स है और बोनस है बहुत ही ज्यादा बेकार है और वापस से एंड गेम में वही स्किल्स कॉपीपेस्ट कर दी गई तो यह रिजन से बहुत लोग नाराज है उनमें मैं भी हूँ और मैं चाहता था लागी आरेमन काफी ज्यादा ताकतोर हो एक्जमपल जैसे शुरंड शुरंड के इक्वाल होनी चाहिए थी लेकिन वसाब कुछ भी गेम में नहीं हुआ और बहुत कुछ चाहता था मैं गेम में कुछ अच्छा हो जा लेकिन ये लोग पैसे कमाने के चक्कर में जो फ्रीटू प्लेयर्स है एक्जमपल जैसे एवेंजर्स हो गया बाकि कुछ और क्यारेक्टर हो गया उनको यह लोग ताकतोर नहीं बनाना चाहते अब इस बात प टॉपिक निकलेगा और एक एक करके एक चुटी चुटी पॉइंट चुटी चुटी इशू प्रॉलम्स मैं निकाल दे जाओंगा जो गेम टेलोपेट्स के लिए स्ट्राइक करने के काफी है मैं निकालों इस बात पर टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगो जल्दी में कल सब बना दो इसका बता है आगे यहां पर अप्रेट कब आएगा बोस्ते लोग एक कुश्चन कर रहें अप्रेट कब आएगा मेरे काली आपड़ सो वह से लोग बुद्वार को आएगा देखते क्या होता है कि रगवर सिंग पावर बोलते है कि भाई टॉप्टेंग चैनल में उसने बता थे कि एडिंग में का इवेंट अभी खतम नहीं हुआ है ठीक है अच्छी बात है देखते है कि यह लाने दो मैं कैप्टेंगा यूनी लेता हूँ और समझो कैप्टेंग के यूनी में कोई प्रलम होगा ओल्ड वाले तो फिर इंप्रूमेंट करने के उशिश करता हूँ अगर कुछ इंप्रूमेंट होगा तो ठीक है अधरवाइस वीर न्यू उनिफर्म लेना कर रहा याने वो भी उससे रिकवर नहीं कर रहा वतलब क्या ही है एक तो इन लोग ले वह बग डाला है उन्हें तो कुछ ने कुछ तो प्रलम है कि 5.15 के आने वाले अप्डेट वेट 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 ठीक है देखते कर लाता है अबड़िट हीट सॉंग पटा के थैंक्स भाई लगे रहो और टीप सपोर्ट रिस्क्यू को किसी नॉर्मल बाइप्टिक से सिलेक्टर कर सकते हैं मतलब सिलेक्टर से ले सकते हैं नहीं भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है वह पेवाल करेक्टर है याने उसका पैकेज पर्चेस कहना इस ताहाज मुझे क्या लगता है आरेम को टीए-3 जा अना चाहिए या नहीं मेरेस आप से तीए-3 नहीं करना बिल्कुल मदिए तो है लेकिन आ खास कि वातिं मैं जी तनना सोशन देना उस्य भेतर नहीं है कि मैं इतना सोशन दा उससे बहतर नहीं है मैं इस टौकपर बन बना दू याद से यहां बे डीबी मार्वेल न्यूज ने एक बहुत ही बढ़िया कमेंट किया है मुझे हो कमेंट देखे कभी अच्छा लगा यह लोग मोबा जैसे कारेक्टर को जिनके हम हासिल फ्री में कर सकते हैं लेकिन उन पे यह कोई इंप्रोमेंट नहीं करते हैं यह लोग उन केरेक्टर को अप्डेट कर रहे हैं जिनके कोई जरूरत नहीं है सिर्फ ड्रैक्ट जैसे केरेक्टर को अप्डेट कर रहे हैं और अप्डेट किया भी तो क्या किया सिर्फ potential add किया ये बक्वास update है एकदम सही बात किया है एकदम बक्वास update है मतलब update बक्वास नहीं है लेकिन कुछ जो इनने किया implement और potential जो दिया वो काफी बक्वास है सिर्यस्ति सच बोला है भाई ने एकदम बक्वास tracks और वो crossbond red skull इंका कोई endgame में कोई बड़ा रोल नहीं था लेकिन इनको potential देने मतलब क्या सोच के दिया पता नहीं agent one को दिया ठीक है समझ में आता है कि agent one ने एक बहुत बड़ी चीज समझे है जो time travel किया उसके बार में वो कैसे काम करेगा endgame में उसका बहुत बड़ी theory समझाएगी प्रोफेसर हल्क ने भी और agent बनने भी तो यहां पर वो चीज थोड़ी सी important है उस वेज़े से उनका बड़ा रोल बनता है तो वो चीज समझ में आती है कि potential उनको दिया 70 वो चीज समझ में ठीक है लेकिन रैक्स का क्या रोल था खंटा जीरो आइंडा जीरो उसके बाद में क्रोसबॉन का भी कुई बड़ा रोल नहीं था वो बस स्पेस्टोन और माइस्टोन को ले जा रहे थे सेप्टर में एक सूट में बांगे तो वहां पर कुई बड़ा रोल नहीं था उनको बड़ा रोल नहीं था तो उसको 70 potential द बस चौका देने पाड़ा था और महां पर टाइमलेंज चेंज हुई की नहीं हुई वो तो भखवन जाने अब क्या हुगा और अब रही बात रेट स्कल की तो रेट स्कल का कोई यह नहीं फामाया है नहीं उसका नहीं कुछ अपग्रेट आया तो उसको यहां पर क्या जरूती potential देने की पता नहीं क्या गेम डॉलर्पस के पागल होगे पता नहीं पैसे चक्कर कमाने के चक्कर में अंदे भूकने ह लोगों के पता नहीं कुमार राज आइडी चेकिंग की वीडियो नहीं बना सकता है इसके परचे एक बहुत बड़ा रेजन है मैं बनाता हूँ ठीक है एक्संपल ज़स्ट है बना लिया इसकंदर मैंने 30-35 लोगों के आइडी ले ली अब उसके अंदर मैं वीडियो के अंदर उरू के बताता हूँ आयसोट का बताता हूँ आइडी अपनेवाली आडी बाकी लोगों की आइडी आप नहीं देखूंगे तो इसको क्या बोलते हैं इसको बहुत जादा है ID checking के वीडियो में मैंने नोटिस किया तो उसी के reason के वज़े से मैंने एक decision लिया कि एक ही वीडियो बनाऊंगा एक character के उपर और वो character को सब लोग देखेंगे ताकि उस character को कैसे upgrade करना है यह सब को दिखेंगा तो सब लोग equal करेंगे सबका जो powers होंगी वो equal होनेगी तो सब अपने अपने हिसाब से उसको ready करेंगे लेकिन जो उसके upgrade होगा वो सबका same होगा यसी के वज़े से मैंने ID checking की video changes किया और जो character है उनको में लिलिया उनका build और character उनका upgrade कैसा करना चाहिए और कै देना चाहिए किया ने देना चाहिए और क्या देने से क्या होगा यस Black वो खुद भुद भुद आगे सीकते जाएंगे उनको फिर मेरे ज़रुद ने पड़ीए तो यह मेरा काम था मैने अपना काम किया तो यह आप बोलते हो कि कि अभी आइडी चीक करूँ तो वह ऐसे पॉसिबल नहीं है और कर भी लोगा तो यहाँ पर फिर से वापस से सेल्फ मैंने चाता कि कोई इसा सेल्फिष पना करें सियु अपनी ऐड़ी देखें बाकी लोगों के ऐड़ी लोगों करते हैं और यहीुजिज मैंने चाता इसलिए मैंने आइडी चेकिंगीरी गुदियोगरा दिया और अगर आपको देखना है तो मेरे प्ली लिस्ट में है प्ली लिस्ट का लाम है माइ फेवरेट क्यरेक्टर उसके अंदर स्पार्डा मैं से लेके क्याप्टन वॉल्वरीन डेड़्पूल यह सब आपको मिल लेंगे हो अगर आपको लगता कि ऊच और क्यड़्टर बें मैं आइडियु चेकिंग की वीडियो तो उसके लिंक शेयर कर दिया करो ताकि दूसरे लोगों तक तो पोच जाए साथ से जदा बेसिक जो भी बाते हैं सब तक पोचने बहुत ज़रूरी है उसके बात मैं आगे ये बढ़ता हूँ अब भी वो जो आप बोल रहे हो कि सेकंड नंबर का जो थर्ड जिनिफर्म है याने कॉंटम डियाम वाला वो मोटा नहीं है लेकिन किस बेस पर बोल रहे हैं आप मुझे दर रखता है वो मोटा ही होगा बले उसकी दाड़ी वहाँ पर नहीं है दाड़ी और बाल लेकिन मुझे रखता है वहाँ पर मोटा होगा अगर नहीं हुआ तो पक्का 100% में वो युनिफर्म खरी दूँगा अगर उसके अंदर इफेक्ट अच्छे होने चाहिए लाक्निंग टामस थोड़ा इंक्रस होने चाहिए सर्वावेलेटी और जो रिकवरी है वो उसके अंदर होना चाहिए तो हीप मैं वो युनिफर्म प्रजस करूँआ अदर्वाइस इनिफिडिवार का तो है हीप करें है कि अज़र की साथ दॉनिफर्म है देखते हैं कि इसा कुछ होता है वो लोग नीचे एक जी आएफ करके डाल जेते जिसे पिछले बाद फिछले अपडेट में धुक्डेट में धकल दिया लिए लोग तो वी इक गलत किया इसी अब्डेट में डाल देना चीह था काल एक मैंने Allianz में गेम में बात कर रहा था मैंने छीज बोला था कि मज़ाक में बोला था मैने तो coincidence समझ सकते हो मैंने कहा था मज़ाक मज़ाक में कई Drags ARNMN से ताकत्वरना हो जाए यह बात मैं बोला था तो कहीं नकई coincidence को potential मिली गया 70 गा याने उसकी HP लेवल जो है वो 70 कर सकते लेकिन ऐसे character को करेगा कोई नहीं करेगा no chance मैंने मजाएक में बोल दिया और game developer ने सुन भी लिया और seriously कर भी दिया मैंने कई लिखा नहीं था अलाइस में चैट कर रहा था कर लाथ को मेरे का सब्सक्राइब के बाद तो कुछ ज़्याद ही seriously ले लिया दूसरे एक चीज में बोला था यहां पर बता नहीं सकता था नो इसके बारे में था हो वह चीज में बोला था अब डर लग रहा कि वह चीज़ अगर सच होगी तो क्या होगा जाने दो एक चीज और बोली लगी कि क्याप्टन का सूट नहीं आया जिसके अंदर हैमर पकड़ा हुआ था या कॉंटम रियल वाला भी इसमें भी अगर एड करते थे हैमर को तो अच्छा एक देखने को मिलता लेकिन यहां पर क्याप्टन का एक गड़बर हो जाता इक आपर स्कील्स में फिजिकल अलुटम डालते या फिजिकल डामेज डालते या फिर एनरजी अलुटम का प्रॉलम हो जाता तो यहां पर उस्सी Cabinet के करनेक येज़िंधे अपने रलेउय से पाइसे कबाने के लिए कुछ थांक यू